हेलो फ्रेंड्स, इस बाइक में दो महीने पहले एक मैकेनिक ने टाइमिंग चेन का पूरा सेट डाला था और उसके टेपेट भी सेट किए थे। फिर भी इस बाइक में टेपेट की बहुत ही ज़्यादा साउंड आ रही थी। मैं आपको दिखाता हूँ टाइमिंग चेन का सेट डालते वक्त उस मैकेनिक ने इसमें क्या गलती किया है। आप देख सकते हैं हमने मैग्नेट का टी का निशान और चैम्बर का निशान हमने दोनों आमने सामने कर लिया। तब हमारा केम चक्कर का जो डॉट होता है वो आप देख सकते हैं एकदम से उल्टा है। यहाँ पे डॉट आने का मतलब ये है कि पिस्टन टॉप पे है और केम शाफ्ट एकदम से लोड पे होगी, केम शाफ्ट यहाँ फ्री नहीं घूमेगी। जब हम मैग्नेट को आगे की तरफ घुमाएंगे तब आप देख सकते हैं यहाँ पे एग्जॉस्ट वाल ही खुल रहा है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे टाइमिंग में एकदम से केम शाफ्ट फ्री है। लेकिन मैंने आपको वीडियो में दिखाया केम शाफ्ट का चक्कर उल्टा था। जब हमने टी का निशान यहाँ पे मिलाया और यहाँ पे डॉट का निशान भी मिला लिया, तब आप वीडियो में देखेंगे केम शाफ्ट इस जगह पे लोड में है। मतलब जब हम टाइमिंग मिलाएंगे तब यहाँ पे केम शाफ्ट पे लोड नहीं होना चाहिए, दोनों के दोनों वाल फ्री होना चाहिए। लेकिन इसमें क्या हो रहा है, टाइमिंग एकदम से सही है, सभी डॉट एकदम से सही है, फिर भी दोनों वाल पे लोड है और दोनों वाल हिल रहे हैं। उस मैकेनिक ने इसमें क्या गलती किया, केम शाफ्ट का चक्कर उल्टा लगा दिया और टाइमिंग उसने लगाया और वाल की setting की तो वाल एकदम से टाइट ही थे। क्योंकि यहाँ पे हम वाल चेक करेंगे तो आपको वाल टाइट ही लगेंगे, क्योंकि आपको फ्री जब केम शाफ्ट होती है तब आपको tepet ki setting करनी होती है। लेकिन उस मैकेनिक ने चक्कर ही उल्टा लगाया था, इसलिए उसके पास ये वाल की setting ही नहीं हुई, tepet ki setting ही नहीं हुई। लेकिन इस बाइक में कोई भी एक्सीडेंट नहीं हुआ, क्योंकि ये बाइक फोर स्ट्रोक है। यहाँ पे पिस्टन दो बार टॉप पे आता है, इसलिए टाइमिंग चक्कर उल्टा लगाने पे भी कोई बाइक में दिक्कत नहीं आई। फ्रेंड्स, आपको भी कभी भी टाइमिंग मिला के वाल की setting करनी हो तब आपको टाइमिंग इस तरह मिलाना चाहिए कि जब आप टाइमिंग मिलाओ तब वाल एकदम से फ्री होने चाहिए और उसकी setting तब भी आपको करनी चाहिए। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो एग्जॉस्ट वाला वाल है वहाँ पे कितनी ज़्यादा प्ले है, आप देख सकते हैं। इसकी वजह से ही बहुत ही ज़्यादा tepet की आवाज़ आ रही थी। लेकिन मैकेनिक ने टाइमिंग मिलाते वक्त गलती कर दी थी। जब केम शाफ्ट फ्री होती है, वाल दोनों के दोनों फ्री होते हैं, तब केम चक्कर का डॉट और मैग्नेट का टी दोनों मिला के टाइमिंग करना चाहिए, तब वाल की setting करनी चाहिए। लेकिन मैकेनिक ने क्या किया, चक्कर को उल्टा ही लगा दिया। जब कैमशाफ्ट लोड में थी तब उसने टाइमिंग को मिला दिया और वहाँ पे जब वो वाल की setting करने लगा तो वहाँ पे वाल तो टाइट ही होंगे क्योंकि कैमशाफ्ट पे लोड था, इसलिए उसकी टेपेट की उसके पास setting ही नहीं हुई। लेकिन उसको मालूम नहीं था कि उसने चक्कर को उल्टा लगाया है। फ्रेंड, आप कभी भी ऐसी गलती मत करना। जब आपके पास बाइक आए तो आपको जब कैमशाफ्ट एकदम से फ्री हो तब भी आपको टाइमिंग मिलाना चाहिए और तब आपको tepet ki setting करनी चाहिए। मैकेनिक के पास सिर्फ आधा अधूरा ही नॉलेज था, उसको सिर्फ इतना ही मालूम था कि सिर्फ टी का निशान और डॉट का निशान मिलाने पे टाइमिंग हो जाती है, लेकिन उसको मालूम नहीं था कि जब कैमशाफ्ट फ्री हो और दोनों वाल फ्री हो तब टाइमिंग मिलाना चाहिए और तब tepet ki setting करनी चाहिए। मैं उस मैकेनिक को सिर्फ एक ही बात बोलना चाहता हूँ कि यहाँ पे यूट्यूब में बहुत ही सारी वीडियो मिलती है जिसमें टाइमिंग की setting, tepet ki setting सब कुछ आपको सिखाया जाता है। एक बार आप थोड़ा सा सीख लीजिए, जान लीजिए, फिर किसी भी बाइक को आपको छूना चाहिए, वरना कस्टमर को मना कर देना चाहिए कि मुझे इस बाइक का काम नहीं आता है, मुझे सिर्फ brake shoe, chain sprocket, chain kit, seat cover, lever cable, clutch cable, plug wire, plug इतना ही काम आता है, मुझे इंजन का काम नहीं आता है। आपको ऐसा बोल देना चाहिए, कस्टमर को अच्छा लगेगा और उसकी प्रॉब्लम भी सोल्व हो जाएगी और आपको भी दिक्कत नहीं होगी। अब मैं आपको आगे वीडियो में सुनाता हूँ कि टेपेट का साउंड एकदम से कैसे बंद हो गया है। आप वीडियो में देखिए, मैं आपको इंजन का साउंड सुनाता हूँ।